हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे, मजे में होंगे और पॉजिटिव फील कर रहे होंगे। आपको हमेशा ही पॉजिटिव फील करना है क्योंकि एक पॉजिटिव आपके लाइफ में सौ गुना पॉजिटिविटी अच्छा करता है, राइट? और आज के इस रीडिंग में हम देखेंगे आपके पर्सन के इंटेंशंस आपके लिए, इनकी current feelings आपके लिए, ये इस वक्त रिकंसिलिएशन के बारे में क्या सोच रहे हैं, इस वक्त आपसे क्या बात करना चाहते हैं, आपकी फीलिंग्स भी चेक करेंगे और एंड में आपके लिए एंजल guidance भी देखेंगे, ठीक है? चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वक्त इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। लाइक करने से एनर्जी एक्सचेंज हो जाती है। अगर आपको आपकी Personal Reading करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, वहाँ पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी कॉल कैसे बुक करने, ठीक है? Angels, crystals, bracelet, crystal tree या क्रिस्टल्स के जो भी प्रोडक्ट्स लेने हैं सेम नंबर पे कॉन्टैक्ट करना है। गाइड करिए यूनिवर्स। मेरे व्यूअर्स के partner के करंट में इंटेंशंस क्या है, मेरे व्यूअर्स के लिए इनके partner के इंटेंशंस। तो ये रीडिंग no contact situation के लिए है, ठीक है? अगर आप लोग अपने पर्सन से अच्छे से बात कर रहे हो, सब कुछ अच्छा है, तो फिर ये रीडिंग आपके लिए नहीं है। जो लोग नो कॉन्टैक्ट में है, आपके पर्सन आपसे बात नहीं कर रहे हैं, ये उनकी एनर्जीज है, ठीक है? गाइड करिए यूनिवर्स। इनके partner के करंट में इंटेंशंस क्या है मेरे व्यूअर्स के लिए? डेथ आया है। हंड्रेड परसेंट इस रिश्ते में इनको रीबर्थ चाहिए, ठीक है? इंटेंशंस में है, इस पर्सन ने आपको धोखा दिया था थर्ड पार्टी के लिए, इनके बीवी बच्चे हो सकते हैं, शायद आपके पर्सन मैरिड है और इनको बहुत ज्यादा हेडेक हो रहा है अपने बच्चे का। इनको अपने थर्ड पार्टी का तो कोई टेंशन नहीं है, इनको अपने partner का तो कोई टेंशन नहीं है, लेकिन बच्चे की वजह से ये पर्सन बहुत ज्यादा स्ट्रेस में है। लेकिन फिर भी ये आपको बहुत ज्यादा टाइम तकलीफ में नहीं देख सकते और इसी वजह से आपको जो तकलीफ दी है इस पर्सन ने, आपको भी डिप्रेस कर दिया है, खुद भी डिप्रेस्ड है, मेंटली डिस्टर्ब हो चुके हैं और आपके भी हालत इस पर्सन ने बिगाड़ कर रख दिए हैं। तो इस हालात से आपको निकालना चाहते हैं। डेथ आया है इस रिश्ते में, पर्सन का ट्रांसफॉर्मेशन कंप्लीट हो चुका है और अब ये फिर से नए तरह से इस रिश्ते में सब कुछ करना चाहते हैं, एक फ्रेश स्टार्ट चाहते हैं, आपके साथ जस्टिस करना चाहते हैं। तो इस पर्सन के इंटेंशंस तो आपके लिए प्योर है कि जो इन्होंने आपके साथ गलत किया है वो सर, ये आपके पर्सन को चेंज करना है और आपके साथ जस्टिस करना है। जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, टेम्परेंस, यस, आपके आपके पर्सन की हो सकती है, ठीक है? तो करंट एनर्जीज में आपके पर्सन की फीलिंग्स की बात करूँ तो हंड्रेड परसेंट जो इंटेंशंस में है आपके साथ जस्टिस करना, आपके पर्सन आपके साथ जस्टिस करने के बारे में सोच रहे हैं, इस रिश्ते को बैलेंस करने के बारे में सोच रहे हैं, आपसे मिलने के बारे में सोच रहे हैं। यहाँ पे ट्रैवलिंग भी आ रही है, कोई गिफ्ट परचेस किया है जो कि आपको देना चाहते हैं, आपके साथ मीटिंग मैनिफेस्ट कर रहे हैं, कोई डेट इस पर्सन ने प्लान की है, उस डेट पे ये पर्सन आपसे मिलना चाहते हैं। करंट एनर्जीज में ये पर्सन आपको लेकर बहुत ज्यादा पॉजिटिव है, अपनी जिंदगी को लेकर नेगेटिव है लेकिन आपको लेकर पॉजिटिव है, आपके साथ सेलिब्रेशन चाहते हैं, ठीक है। चाहे जो है आपके रिश्ते में पास जो भी बुरा रहा है, लेकिन आपके पर्सन करंट में सिर्फ और सिर्फ आपके ऊपर फोकस्ड है। अब इनको कोई और दिखाई नहीं दे रहा। जो भी ऑब्स्टेकल है, जैसे कि चांसेस बहुत स्ट्रांग है, इनका बच्चा करंट एनर्जीज में इस पर्सन को तकलीफ दे रहा है, मतलब, मतलब कि अपने बच्चे से डिस्कनेक्ट नहीं हो पा रहे हैं। तो इन्होंने कोई ऐसा रास्ता ढूंढ लिया है जिससे कि इनके बच्चे के साथ भी इनजस्टिस नहीं होगा, आपके साथ भी इनजस्टिस नहीं होगा और आपका रियूनियन हो जाएगा, ठीक है। ये पर्सन आपके साथ Soulmate कनेक्शन फील करते हैं, इनको आपका बहुत ज्यादा अट्रैक्शन है, ठीक है। अब इनको ये समझ में आ चुका है कि चाहे जो हो जाए और कोई कितना भी कुछ भी करे, लेकिन ये पर्सन आपके बिना नहीं जी पाएँगे। तो मरने से बेटर है कि आपके पास आया जाए, आपको ये समझाया जाए, ये जो भी तकलीफ है इस पर्सन की जिंदगी में एक बार ये आपको पता चलेगी, आपको समझ में आ जाएगा कि ये पर्सन जैसे आप सोच रहे हो वैसे नहीं है, ठीक है। आप इनको लेकर बहुत ज्यादा नेगेटिव माइंडसेट में हो, कभी अच्छा सोच रहे हो कभी बुरा सोच रहे हो, लेकिन ये पर्सन जब आपसे मिलेंगे, ये सोच रहे इन्होंने कोई डेट प्लान की है, इस टाइम पे आपसे मिलेंगे और ये आपको क्लियर करेंगे, आपके सारे गिले शिकवे मिटाना चाहते हैं, थर्ड पार्टी से निकलकर आपको अपनाना चाहते हैं। तो करंट में तो आपके पर्सन आपको लेकर बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव है, आपकी सारी शिकायतें दूर कर कर आपको अपनाएँगे, ठीक है। इस माइंडसेट में है और ट्रैवलिंग है, बहुत जल्दी आपसे मिलने के लिए आने वाले, ठीक है। सोच रहे हैं कि कब आपसे मिलेंगे। ये डेट जो इस पर्सन ने प्लान करी, आपके पर्सन इसी डेट को आपको मिलने वाले हैं। गाइड करिए यूनिवर्स। तो ये रिकंसिलिएशन तो करना चाहते हैं, तो अगर ये ऑफर करेंगे मेरे व्यूअर्स को, अगर ये बात करेंगे, मिलेंगे, ये थर्ड पार्टी से भी निकल रहे हैं, तो ये सब कुछ सिचुएशन बेटर होने वाली है। ये कब तक हो सकती है इनकी तरफ से मेरे व्यूअर्स के लिए पॉजिटिव एनर्जीज कब तक आ सकती है? द सन आया है, वाव। ज्यादा से ज्यादा दो हफ्ते लगेंगे और कुछ लोगों को इससे पहले भी आपके पर्सन मिलेंगे, ठीक है। आपको क्लियर यहाँ पे एनर्जी पॉजिटिव है, आपके पर्सन आपसे ऐसी कुछ बात करेंगे जिसमें आप बहुत ज्यादा खुश होने वाले हो। आपको ये फील होगा कि यस, आपने तो इतने टाइम तक इस पर्सन का वेट किया था और बहुत कुछ गलत गलत सोच लिया था इस पर्सन का, जो कि हैप्पी marriage आपने जो कि सोच कर रखा था, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको एक जीत का एहसास महसूस होगा जब ये पर्सन आपसे मिलेंगे। ये थर्ड पार्टी से निकलकर आपके पास आ रहे हैं क्योंकि आपके लिए बहुत ज्यादा इमोशनल है, ठीक है। तो आपके पर्सन तो रिकंसिलिएशन हंड्रेड परसेंट करना चाहते हैं, आपको अपनाना चाहते हैं। अभी अगर आप ऐसे समझ लीजिए, अगर ये पर्सन मैरिड है ना, इन्होंने अपने थर्ड पार्टी का जो भी, जो भी डिसीजन लेना है वो ले लिया है। अ, जैसे कि अगर आपको प्रॉमिस किया था ये डिवोर्स देकर आपके पास आएँगे, तो ये थर्ड पार्टी को डिवोर्स देने के लिए अब रेडी है, या तो इनका कोर्ट में केस जा चुका है क्योंकि यहाँ पे जस्टिस भी आ चुका है, ठीक है। ये पर्सन आपको लेकर बहुत पॉजिटिव है और अब इन्होंने अप, जैसे कि पहले बहुत ज्यादा प्रैक्टिकल बिहेवियर किया है, लेकिन करंट में ये पर्सन इमोशनली बिहेवियर कर रहे हैं, ठीक है। अभी अपने दिल की आवाज सुन रहे हैं, पहले ये अपने दिल के इंट्यूशंस को इग्नोर कर देते थे, लेकिन अभी अपने दिल की आवाज सुन रहे हैं, ठीक है। अब इनका फोकस सिर्फ आपके ऊपर है, अब इनको और कुछ नहीं चाहिए, ठीक है। गाइड करिए यूनिवर्स।
अगर इनके पर्सन इनसे इस वक्त बात करना चाहेंगे तो क्या बात कर सकते हैं? इनके partner इनसे इस वक्त कुछ बात करना चाहेंगे तो क्या बात कर सकते हैं? वो आपको कहना चाहते हैं कि आप होप्स मत खोना और प्लीज इनको समझो, इनको माफ करो। इन्होंने आपको ठुकराया है, इस बात का इनको बहुत ज्यादा पछतावा है, लेकिन अब इनको किसी और का आवाज भी सुनाई नहीं दे रहा। जब भी आपसे बात करेंगे आप इस पर्सन के ऑफर को जैसे कि मना ना करो, आप इस पर्सन को समझने की कोशिश करो, ठीक है। आपकी तरफ से प्रोटेक्शन की एनर्जीज रहेगी, लेकिन आपके पर्सन चाह रहे हैं कि प्लीज आप ऐसा ना करो। आप इतना प्रोटेक्शन वाले एनर्जीज में मत जाओ कि आपके पर्सन को अपना प्यार प्रूफ करने के लिए बहुत सारे सबूत देने पड़ेंगे, क्योंकि इनके पास वो सबूत नहीं है। ये सिर्फ आपको आकर बोल सकते हैं कि क्या सही है क्या गलत है और आपको क्यों इनको अपनाना चाहिए। बस इनके पास बातें हैं और इनकी बातों पे आपको भरोसा करना है। ये करंट पे आपको यही कह रहा है, ठीक है। तो हम आपकी फीलिंग्स भी चेक कर लेते हैं करंट में, ऐसी एनर्जीज में आप क्या फील कर रहे हो, करंट एनर्जीज में आपकी फीलिंग्स क्या है इस वक्त आपके पर्सन के लिए। इनका तो हो गया इंटेंशंस भी, रिकंसिलिएशन भी करना चाहते हैं आपके साथ, जस्टिस भी करेंगे, थर्ड पार्टी से भी निकल रहे हैं, इतने पॉजिटिव तो हो चुके हैं और नियर फ्यूचर आप लोगों का मीटिंग भी हो रहा है, ठीक है। तो एनर्जीज तो बहुत पॉजिटिव है आपके पर्सन की तरफ से। गाइड करिए यूनिवर्स। इस वक्त मेरे व्यूअर्स क्या फील कर रहे हैं इनके partner के लिए, इस वक्त मेरे व्यूअर्स की क्या फीलिंग्स है? इनके partner तो इतने पॉजिटिव है, तो क्या ऐसे एनर्जीज मेरे व्यूअर्स की भी है? मेरे व्यूअर्स की फीलिंग्स, आपको डर लग रहा है, यस, आपके पर्सन को जो लग रहा है ना ये आपसे बात करेंगे, लेकिन आपको जो कि आप इस पर्सन को समझने के लिए मना करोगे। अब आपको डर लग रहा है फिर से इस पर्सन की बातों पे भरोसा करने का, क्योंकि आपने अपने आंख बंद करके जिस पर्सन के ऊपर भरोसा किया, इस पर्सन ने आपको कहीं का नहीं छोड़ा। इन्होंने आपको मरने के लिए, रोने के लिए छोड़ दिया, अपनी जिंदगी में एंजॉय करते रहे, खुश करते रहे और आपको देखा तक नहीं मुड़ के। आपको इतनी नेगेटिव एनर्जीज देने के बाद, आप आपका हर एक सपना तोड़ने के बाद, और आपने बहुत टाइम से judgement का वेट किया है कि आपके साथ जस्टिस होगा, जस्टिस होगा, और कहीं ना कहीं आपको यूनिवर्स के ऊपर भरोसा भी था कि यूनिवर्स आपके साथ जस्टिस जरूर करेंगे। तो आपके लिए जस्टिस आ भी रहा है। इवन इवन हो सकता है कि आप में से कुछ लोगों के partner आपके लिए एफर्ट्स भी लगा रहे हैं और जैसे मैंने बोला ऐसी एनर्जीज आपको दे भी रहे हैं, आपको समझाने की कोशिश भी कर रहे हैं, लेकिन अब आपका इनके ऊपर भरोसा नहीं है, आपकी हिम्मत नहीं हो रही है फिर से इस रिश्ते में जाने की। आपको लग रहा है कि बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है इस पर्सन के ऊपर फिर से भरोसा करना। हो सकता है कि ये पर्सन अभी आएंगे आपके पास, फिर से कुछ प्रोमिसेस करेंगे और कुछ टाइम के बाद फिर से आपके प्रोमिसेस तोड़ डालेंगे अपनी फैमिली के लिए, क्योंकि इस पर्सन की प्रायोरिटी हमेशा इनकी फैमिली ही रहती है। तो आप इस पर्सन की एक भी बात पे भरोसा नहीं कर पा रहे हो, और अगर अभी तक ये आए नहीं है तो जब ये आएंगे तब आप इनके ऊपर भरोसा नहीं कर पाओगे, आप कंफ्यूज रहोगे, ठीक है। तो आपके पर्सन तो आपको लेकर बहुत पॉजिटिव है, लेकिन आप नहीं हो। तो अब हम चेक करते हैं आपके लिए एंजल्स क्या कहना चाहते हैं इस वक्त? गाइड करिए यूनिवर्स। मेरे व्यूअर्स के लिए एंजल guidance क्या है करंट में? मेरे व्यूअर्स के लिए एंजल guidance क्या है? इनको क्या जानना जरूरी है? मेरे व्यूअर्स को करंट में क्या जानना जरूरी है इस वक्त? Angel guidance, twin flames telepathy, focus and meditate. Your counterpart is trying to reach you. जैसे मैंने बोला, ये आपको रीच करने का, आपकी जिंदगी में एंटर करने के लिए ट्राई कर रहे हैं। आप टेलीपैथिकली अपने पर्सन से बात करो। अगर आप इनसे अगर आप इनसे कनेक्ट करते हो, रात को सोने से पहले अगर आप इनसे बात करते हो, तो वो बात आपके पर्सन की तरफ जरूर जाएगी और आपको वो जो एनर्जीज देंगे वो सही है कि झूठ है। अगर आपकी जिंदगी में एंटर कर रहे हैं तो अच्छे माइंडसेट के साथ आ रहे हैं कि आप फिर से कुछ बुरा होगा, ये थॉट जो आपके माइंड में आ रहे हैं आपको इसका क्लैरिटी मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको इस पर्सन को टेलीपैथिकली मैसेज सेंड करने की जरूरत है, ऐसे आपको करंट में एंजल्स कह रहे हैं। यस, आपको बहुत तोड़ा है इस पर्सन ने, आप बहुत रोए इस पर्सन के लिए, इसी वजह से आपका दिल नहीं कर रहा इस पर्सन के ऊपर फिर से विश्वास करने का। लेकिन आपको एंजल्स करंट में कह रहे हैं gain courage to reconnect yourself. खुद के ऊपर फोकस रहो, अपने आप को पहचानो, फिर से अपने एनर्जीज में आओ जो आप पहले थे, जैसे थे वैसे बनने की कोशिश करो और आपको जो आंसर चाहिए वो आपके पर्सन आपको हंड्रेड परसेंट देंगे। आप टेलीपैथिकली इनसे बात करो, ठीक है। Night time cosmic travel and twin souls meeting. आप दोनों एक दूसरे के ट्विन फ्लेम्स हो, इसी वजह से इतने ऑब्स्टेकल्स आए, नो कांटेक्ट बना, एक दूसरे से बात नहीं हुआ, लड़ाई झगड़े हुए, बहुत कुछ बिगड़ गया इस रिश्ते में, लेकिन फिर भी आप डिस्कनेक्ट नहीं हो पाए एक दूसरे से। आप दोनों ट्विन फ्लेम्स हो, ठीक है। ट्विन फ्लेम्स के एनर्जीज में यही होता है, बहुत डिफिकल्टीज आती है, लेकिन फाइनली आपका रियूनियन होता है, ठीक है। तो आपका टाइम आ चुका है रियूनियन का, ठीक है। तो एंजल्स करंट में कह रहे हैं आपको इस पर्सन से टेलीपैथिक मैसेज सेंड करना है, आपको आपके क्वेश्चन का आंसर ड्रीम्स में मिलेगा। यूनिवर्स आपको बताएंगे कि आपको क्या करना है और फाइनली आपको अपने दिल के इंट्यूशंस को भी फॉलो करना पड़ेगा। इसके लिए आप मेडिटेशन भी कर सकते हो। मेडिटेशन से आप अपने माइंड को बहुत ज्यादा रिलैक्स कर सकते हो और उसके बाद आप सो सकते हो, ठीक है। पहले मेडिटेशन करो, आपका जो भी भगवान है उस भगवान का नाम लेकर आपको मेडिटेट करना है, रिलैक्स होना है और बाद में टेलीपैथिक मैसेज आपके पर्सन को सेंड करना है, ठीक है। तो यस, यही है रीडिंग। अगर रीडिंग रेजोनेट हुई वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको आपकी Personal Reading करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, वहां पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी कॉल कैसे बुक करनी है, ठीक ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।